स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। जय हिंद। तो <clears throat> रात के सवा दो बज रहे हैं, देखो इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो सारे के सारे देखो जितना भी पढ़ाया जाएगा बहुत ज़्यादा चीज़ों को छांट छांट के सबको बना रहा हूँ, तो यार पूरी वीडियो देखना, ठीक, और सपोर्ट करो थोड़ा सा यार, मैं भी बढ़ूँ, मुझे भी ऊर्जा मिले। चलो नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं उत्तर मध्यकाल। किसको स्टार्ट कर रहे हैं आज हम कर रहे हैं तो उत्तर मध्यकाल में क्या क्वेश्चन बन सकता है? उत्तर मध्यकाल में क्वेश्चन ये बन सकता है, उत्तर मध्यकाल कब से कब तक चल माना जाता है? तो 1650 से 1850 तक का जो समय है उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है उत्तर मध्यकाल। क्या कहा जाता है उसको? उत्तर मध्यकाल कहा जाता है। क्लियर है इतनी बात? देखो अब यहाँ से क्या कहा जाएगा, अगर आपसे पूछा जा सकता है और किस तरीके से, तो इसमें ये भी कहा जा सकता है कि कई बार पूछा जाएगा कि उत्तर मध्यकाल को, उत्तर मध्यकाल को श्रृंगार का काल, उत्तर मध्यकाल को श्रृंगार का काल किसने कहा? श्रृंगार का काल किसने कहा? अगर ये वाला क्वेश्चन ऐसे आ जाए तो आप बताना कि उत्तर मध्यकाल को श्रृंगार का काल शिव प्रसाद जो मिश्र थे, शिव प्रसाद मिश्र ने क्या कहा है? आ, इन्होंने कहा है श्रृंगार का काल। ठीक है। रामचंद्र शुक्ल नाम के एक व्यक्ति हैं, क्या नाम है? रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल ने कहा है इसी को रीति काल। ठीक है, क्या कहा है? रीति काल कहा है। क्लियर है, समझ में आ रही है बात? तो हम उत्तर मध्य काल को ही पढ़ रहे हैं, रीति काल। देखो रीतिबद्ध काल कई बार पूछा जा सकता है कि रीतिबद्ध काल किसने कहा है, तो जो रीतिबद्ध काल की अगर बात है तो रीतिबद्ध काल एक व्यक्ति ने नहीं, दो तीन व्यक्ति ने कहा है। एक तो हैं आपके केशव दास, ठीक है, केशव दास। केशव दास ने क्या कहा है उत्तर मध्यकाल को? रीतिबद्ध काल। ठीक है, एक व्यक्ति और है जिसका नाम क्या है? चिंतामणि। ठीक है, क्या नाम है? चिंतामणि। चिंतामणि ने भी क्या कहा है? चिंतामणि ने भी यही कहा है रीतिबद्ध काल। और एक राइटर और हुए हैं जिनका नाम क्या है? सेनापति। ठीक है, सेनापति ने भी क्या कहा है? सेनापति ने भी कहा है जो है रीतिबद्ध काल। ठीक, और ये मैंने बता दिया है कि रीति, एक रीति सिद्ध भी आ सकता है कि इसको रीति सिद्ध काल किसने कहा है। ठीक है, इसको रीति सिद्ध काल, कौन सा काल? रीति सिद्ध काल। तो रीति सिद्ध काल जो कहा है वो कहा है बिहारी लाल ने। किसने कहा है? बिहारी लाल ने कहा है। ठीक है, किसने कहा है? बिहारी लाल ने। क्लियर हो रही है बात? बिहारी लाल ने कहा है। ठीक, इसके बाद अब आते हैं, इसी को एक नाम और दिया जाता है रीति मुक्त काल।
ठीक है, थोड़ा नीचे कर लेता हूँ इसको। रीति मुक्त काल किसने कहा है? रीति मुक्त काल, तो रीति मुक्त काल की अगर बात करें तो ये कहा है जनानंद ने। किसने कहा है? जनानंद ने। ठीक, किसने कहा है? जनानंद ने। अब आगे पढ़ते हैं नेक्स्ट। ठीक, अब देखो क्या पढ़ना है हमें। हमें पढ़ना है कि यहाँ के फेमस फेमस राइटर कौन से हैं, उनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं। जैसे केशव दास हैं, केशव दास की कौन कौन सी रचना है? केशव दास की जो रचनाएं हैं, केशव दास की रचना के बारे में अगर देखा जाए तो चलो ये वाली पेन ले लेते हैं। केशव दास की रचना है कवि प्रिय। कौन सी है? कवि प्रिय। क्लियर हो रही है? कवि प्रिय। रत्न बाविनी, रत्न बाविनी, ठीक है, रत्न बाविनी ही एक इनकी रचना है। एक है विज्ञान गीत। क्या है? विज्ञान गीत भी इन्हीं की रचना है, विज्ञान गीत। और एक बहुत मोस्ट रसिक प्रिय, रसिक प्रिय। अगर मैं पेपर बनाऊं तो मैं रसिक प्रिय को जरूर रखता कि रसिक प्रिय किसकी लिखी हुई है। ठीक है, एक है राइटर सेनापति। सेनापति की जो आ, लिखी हुई आ, किताब है, क्या नाम है उसका? काव्यकल्प द्रुम। क्या नाम है? काव्य कल्प, काव्यकल्प द्रुम। ठीक है, इनकी रचना का नाम क्या है? काव्यकल्प द्रुम। चिंतामणि की रचना और देखते हैं तो चिंतामणि की है काव्य विवेक। कंफ्यूज मत होना, इनकी रचना का नाम क्या है? काव्य विवेक है। इनकी रचना का नाम क्या है? काव्य विवेक। ऐसी काव्य विवेक के अलावा एक है छंद विचार। ठीक है, कौन सी है? छंद विचार। छंद विचार के अलावा एक और पूछी जा सकती है श्रृंगार मंजरी। श्रृंगार मंजरी, इसको आप बहुत ध्यान से पढ़ना। कौन सी है? श्रृंगार मंजरी। ठीक है, एक है आपकी कवि कुल। ठीक है, कौन सी है? कवि कुल। कवि कुल, एक रचना है इनकी कवि कुल। क्लियर हो गई कवि कुल। एक कल्पतरु है, एक है आपकी कल्पतरु। ये इनकी क्या है? रचनाएं हैं चिंतामणि की। काव्य विवेक, छंद विचार, श्रृंगार मंजरी, कवि कुल और कल्पतरु, ये इनकी रचना है। एक राइटर हुए हैं भिखारी दास। ठीक है, कौन से राइटर हुए हैं? भिखारी दास। तो भिखारी दास की रचना का नाम क्या है? देखो भिखारी दास की रचना की अगर बात करेंगे तो एक है काव्य, काव्य निर्णय। काव्य निर्णय किसकी रचना है? तो काव्य निर्णय इन्हीं की रचना है। इसके अलावा एक है श्रृंगार निर्णय। ठीक है, श्रृंगार निर्णय। तो बस ध्यान रखना कि जिसके पीछे निर्णय लगा हुआ आएगा वो किसकी है? भिखारी दास की। भिखारी दास की रचनाओं की पहचान क्या है? निर्णय है। ठीक, इसके बाद आ जाएंगे बिहारी लाल। ये थोड़े से ज़्यादा पढ़ने पड़ेंगे क्योंकि बिहारी लाल ज़्यादा इंपॉर्टेंट आदमी है। ठीक है, अब गागर में सागर भरने वाला अगर आपसे पूछा जाए कवि किसको कहा जाता है, इनको क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है गागर में सागर भरने वाला कवि। गागर में सागर भरने वाला, गागर में सागर भरने वाला कवि। ठीक है, गागर में सागर भरने वाला कवि। क्लियर होगा यहाँ तक? ये बात समझ में आ गई। इनकी भाषा भी पूछी जा सकती है कि भाषा क्या रही है, तो भाषा रही है इनकी ब्रज। कौन सी भाषा रही है इनकी? भाषा रही है इनकी ब्रज। कौन सी भाषा रही है इनकी? भाषा रही है इनकी ब्रज। और इसके अलावा रस पूछा जा सकता है कि इनका रस कौन सा है, तो रस है भैया इनका श्रृंगार रस। कौन सा रस है? श्रृंगार रस है। क्लियर है, समझ में आ रहा है कौन सा रस है? श्रृंगार रस। ठीक, श्रृंगार रस है। और अगर यही पूछा जाए कि एक इनकी रचना है, रचना का नाम क्या है? रचना का नाम है बिहारी सतसई। ठीक है, क्या नाम है? बिहारी सतसई। और बिहारी सतसई में कई बार पूछा जाता है कि बिहारी सतसई में दोहों की संख्या कितनी है, तो सात सौ उनतीस से लेकर सात सौ उनतालीस जो हैं इनके क्या हैं? दोहे हैं। ठीक है, समझ में आ रही है? देखो जो पढ़ते रहे वो अपना नाम लिख देना यार, इससे मुझे लगेगा कि हाँ मेरी क्लास तुम लोग रेगुलर ले रहे हो। ठीक, तो मुझे थोड़ी मोटिवेशन मिलेगी। ठीक है, ऐसे ही धीरे धीरे बढ़ेंगे हम। तो ये बात ध्यान रखो, बोर मत हो। देखो बोर वाली तो चीज़ है ही ये, पर बोर होना ज़रूरी नहीं है। क्यों? क्योंकि हम ऐसी चीज़ पढ़ रहे हैं कि बहुत ज़्यादा, मतलब तीन से चार क्वेश्चन आएंगे और ज़्यादातर बच्चे इसको छोड़ देते हैं। और बहुत सारे लोग पढ़ा भी रहे हैं तो इतना ज़्यादा पढ़ा देते हैं कि बच्चों का मन भर जाता है कि यार इतना कैसे पढ़ेंगे। ठीक है, तो मैं बहुत शॉर्ट नोट्स में अच्छी अच्छी चीज़ें लेके आया हूँ, तो इसको पढ़ लो आप। ठीक है, महाकवि भूषण के बारे में पूछा जाए तो महाकवि भूषण से एक क्वेश्चन ये भी आया है कि इनका जन्म पूछ लिया था एक बार, तो इनका जन्म जो हुआ है, जन्म हुआ है इनका कहाँ? कानपुर में। कहाँ पर हुआ था इनका जन्म? जन्म हुआ है इनका कानपुर में। क्लियर हो रही है बात? जन्म कहाँ हुआ है इनका? जन्म हुआ है कानपुर में। और एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है महाकवि भूषण से कि ये जो हैं किसके कवि हैं। देखो चल रहा है रीतिकाल, चल क्या रहा है? रीतिकाल। बट ये एकमात्र रीतिकाल के एकमात्र ऐसे कवि हैं जो वीर रस के कवि हैं। ठीक है, तो ये जो है अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताना कि ये किसके, वीर रस के, वीर रस के क्या हैं, वीर रस के क्या हैं, कवि हैं, वीर रस के कवि हैं। क्लियर हो रही है बात? ये वीर रस के कवि हैं। और छत्रसाल दशक इनकी वीर रस की जो है रचना है। छत्रसाल, छत्रसाल दशक इनकी जो है, छत्रसाल दशक इनकी वीर रस की क्या है रचना है। छत्रसाल दशक इनकी वीर रस की क्या है रचना है। क्लियर हो रही है इतनी बात। इसके अलावा इनकी और रचना है शिवराज भूषण और शिवा भाविनी, ये भी ध्यान रखना। शिवराज, शिवराज भूषण, शिवराज भूषण और शिवा, शिवा बाविनी, ठीक है, शिवराज भूषण और शिवा बाविनी इनकी क्या है, इनकी जो है रचना है। ये क्या है, इनकी फेमस फेमस रचना है। घनानंद के बारे में, सॉरी घननंद के बारे में देखते हैं। घनानंद के, तो घननंद ने लिखी है एक कृष्ण कांड, ठीक है, कृष्ण कांड लिखी है, ठीक है, कृष्ण कांड लिखी है। क्लियर, कृष्ण कांड लिखी है। एक लिखी है सुजान, कौन सी है इनकी एक रचना, सुजान है। इसके अलावा एक रचना है जिसका नाम क्या है, इश्कलता। इश्कलता ये पूछी हुई है, इश्कलता पूछ ली है दो तीन बार कि इश्कलता किसकी है। और एक है प्रीति, प्रीति पावस, प्रीति पावस, ठीक है, प्रीति पावस जो है एक इनकी रचना ये भी है, ठीक है। तो ये हमने क्या पढ़ा है, ये पढ़ा है हमने अभी तक का जो पूरा दे रखा था कि उत्तर मध्यकाल कब से कब तक है, अट्ठारह सोलह सौ पचास से अट्ठारह सौ पचास तक। इसी को क्या कहा गया है, श्रृंगार का काल भी कहा गया है। किसने कहा है, शिव प्रसाद मिश्र ने कहा है। रामचंद्र शुक्ल ने इसको क्या कहा है, रीति काल कहा है। और रीतिबद्ध काल किसने कहा है इसको, केशवदास ने, चिंतामणि ने और सेनापति ने। रीति सिद्ध काल किसने कहा है, तो रीति सिद्ध काल जो इसको कहा है, रीति सिद्ध काल कहा है बिहारी लाल ने। और रीति मुक्त काल किसने किसने कहा है, तो जनानंद ने कहा है, ठीक है। ऐसे ही केशवदास की रचनाएं कौन कौन सी हैं, कवि प्रिय, रत्न भाविनी, विज्ञान गीत, रसिक प्रिय, सेनापति की काव्यकल्प द्रुम, ठीक है। और एक है चिंतामणि जिसकी है काव्य विवेक, छंद विचार, श्रृंगार मंजरी, कवकुल कल्पतरु। भिखारी दास की अगर बात करेंगे तो काव्य निर्णय, श्रृंगार निर्णय, ये इनकी रचना है। बिहारी लाल की अगर बात करेंगे तो गागर में सागर भरने वाला कवि किसको कहा जाता है, बिहारी लाल को कहा जाता है। और इनकी रचना कौन कौन सी है, बिहारी सतसई है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, श्रृंगार रस है। और इसमें आ, ये महाकवि भूषण इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये जो है वीर रस के हैं और ज़्यादातर राइटर जो हैं इसमें वो कौन से वाले रस के हैं, वो हैं आपके आ, आ, क्या कहते हैं, श्रृंगार रस के। तो अब नया टॉपिक पढ़ते हैं। नए टॉपिक का नाम क्या है, आधुनिक काल। और आधुनिक काल कब से माना जाता है, आधुनिक काल माना जाता है 1850 से अब तक का जो समय है, इसी को क्या कहा जाता है, आधुनिक काल कहा जाता है। क्लियर हो रही है बात। आधुनिक काल की अगर मुख्य भाषा की बात करेंगे तो मुख्य भाषा जो इस काल की रही है वो मुख्य भाषा रही है गद्य, ठीक है। और इसके अलावा एक भाषा और रही है जिसका नाम क्या है, ब्रज भाषा, ठीक है। क्या नाम है, ब्रज भाषा, ये इसकी मुख्य भाषा रही है। कई बार पूछा जा सकता है क्या राजस्थानी भी इसका हिस्सा है, तो राजस्थानी जो गद्य है राजस्थानी गद्य जो है वो भी इसी का हिस्सा माना जाता है। और सबसे ज़्यादा जो विकास किया है इसमें वो किया है जिस भाषा में हम पढ़ रहे हैं, खड़ी बोली। ठीक है, क्या? खड़ी बोली। क्लियर हो रही है मेरी बात, समझ में आ रही है? आवाज़ नींद तो नहीं आ रही तुम्हें? ठीक, नींद वींद त्याग दो जब तक पेपर नहीं होता। क्लियर है? चलो, मुख्य भाषा हो गया। आधुनिक काल को ये पूछा जा सकता है, तो आधुनिक काल को कितने युग में बांटा गया है? आधुनिक काल को छः युग में बांटा गया। कितने युग में बांटा गया है आधुनिक काल को? छः युग में। क्लियर हो रही है? कितने युग में? छः युग में। और ये पूछा जा सकता है कि छः युग कौन कौन से हैं, तो एक है जिसका नाम क्या है? द्विवेदी युग। द्विवेदी युग महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से जो है रखा हुआ है। भारतेंदु युग की अगर बात करेंगे तो भारतेंदु युग भारतेंदु के नाम से रखा हुआ है। ठीक ऐसे ही पूछा जा सकता है कि भारतेंदु युग कब से कब तक है, तो 1850 से 1900 तक का समय जो है भारतेंदु युग का है। महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से है द्विवेदी युग, और ये कब से कब तक है? 1900 से 1920 तक। ठीक है, एक है छायावादी युग, तो छायावादी युग कब से कब तक है? 1920 से 1936 तक। किसके नाम से है छायावादी? तो जयशंकर प्रसाद के नाम से है। किसके नाम से है? जयशंकर प्रसाद के। प्रगतिवादी युग की अगर बात करेंगे तो प्रगतिवादी युग केदारनाथ सिंह अग्रवाल के नाम से है। किसके नाम से है? केदारनाथ सिंह अग्रवाल के नाम से। 1926 से 1946 तक जो है इसकी आ, हमने आ, इसके टाइम ड्यूरेशन को पढ़ा है। ठीक है, एक है आपका प्रयोगवादी युग। प्रयोगवादी युग जो है हीरानंद जो अज्ञेय हैं, हीरानंद सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय, उनके नाम से जो है इसका नाम प्रयोगवादी युग पड़ा है और 1943 से 1950 तक का समय इसका माना जाता है। नई कविता युग की अगर बात करें तो नई कविता युग कुंवर नारायण के नाम से रखा गया है और 1950 से अब तक का जो समय है वो नई कविता युग का है। ठीक है, नई कविता युग के बारे में मैंने आपको बताया। अब किसके बारे में पढ़ते हैं? अब पढ़ते हैं आ, आ, किसके बारे में पढ़ते हैं? अब पढ़ते हैं थोड़ा सा भारतेंदु युग के बारे में। किसके? भारतेंदु युग के बारे में। देखो, भारतेंदु युग की अगर बात करें तो भारतेंदु युग 1850 से 1900 तक क्या माना जाता है? भारतेंदु युग को माना जाता है। देखो, भारतेंदु के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि भारतेंदु का जो जन्म हुआ है, भारतेंदु का जन्म कहाँ हुआ है? तो भारतेंदु का जन्म हुआ है काशी में। ठीक है, कहाँ पर हुआ है इनका जन्म? इनका जन्म हुआ है काशी में। अगर ये पूछा जाए कि इनके पिता का नाम क्या था, तो अगर आपसे पूछा जाए कि इनके पिता का नाम क्या है, तो इनका पिता का नाम था गोपाल चंद्र गिरधर दास। क्या नाम था? गोपाल चंद्र गिरधर दास। गोपाल चंद्र गिरधर दास जो है इनके पिताजी का नाम था। ठीक है, अब आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, ये नोट करने वाला क्वेश्चन है कि हिंदी में सबसे पहले गद्य भाषा का प्रयोग किसने किया? तो आप ये कहना कि सबसे पहले गद्य भाषा का प्रयोग, सबसे पहले गद्य भाषा का प्रयोग किसने किया? भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा किया गया है। सबसे पहले गद्य भाषा का क्या किया गया है? गद्य भाषा का प्रयोग इन्होंने ही शुरू किया था। ठीक है, सबसे पहले गद्य भाषा का प्रयोग इन्हीं के द्वारा शुरू किया गया था। क्लियर हो रही है बात? इन्हीं के द्वारा सबसे पहले प्रयोग शुरू किया गया था। इसके अलावा एक क्वेश्चन और आता है कि हिंदी का नवजागरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे कि हिंदी का नवजागरण का, हिंदी का, हिंदी का, हिंदी का नवजागरण, हिंदी का नवजागरण का अग्रदूत, ठीक है, नवजागरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? ठीक है, हिंदी का नवजागरण का अग्रदूत अगर आपसे पूछा जाए तो ये कहा जाता है किसको? भारतेंदु को कहा जाता है। ठीक है, किसको कहा जाता है? भारतेंदु को कहा जाता है। क्लियर है यहाँ तक? इसके अलावा ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि खड़ी बोली, खड़ी बोली का प्रयोग, खड़ी बोली का प्रयोग करने वाले, खड़ी बोली का प्रयोग करने वाले, करने वाले पहले कवि, ठीक है, पहले कवि कौन है? तो आप बड़े आसान से बता सकते हो कि सबसे पहले कवि हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। क्लियर है? अगर इनके नाटक से भी आता है कि भारतेंदु का जो पहला नाटक है, इनका पहला नाटक कौन सा है? भारतेंदु के पहले नाटक की बात कर रहा हूँ मैं, इसके भारतेंदु के पहले नाटक की। तो भारतेंदु का पहला नाटक अगर आपसे पूछा जाए तो इन, इन्होंने अट्ठारह सौ तिरासी में अपना एक नाटक लिखा था, बहुत फेमस है, वैदिक हिंसा, वैदिक हिंसा न हिंसा भवती, वैदिक हिंसा न हिंसा भवती। ठीक है, वैदिक हिंसा न हिंसा भवती, ये इन्होंने क्या लिखा था? अपना एक आ, पहला नाटक लिखा था। क्लियर है हो रही है बात? ठीक। और इसको एक नाटक है सती प्रताप, पर सती प्रताप इन्होंने पूरा नहीं किया था, उसको राधा कृष्ण दास ने पूरा किया था। ठीक है, ये भी ध्यान रखना। एक और है इनका नाटक है जिसका नाम क्या है? भारत दुर्दशा। भारत दुर्दशा, भारत दुर्दशा जो है ये भी आया, पूछा गया है कई कई बार। तो ये अगर आपसे पूछा जाए कैसा है तो आप कह सकते हैं कि ये राजनैतिक नाटक है। कैसा नाटक है? राजनैतिक नाटक है। क्लियर है? कैसा नाटक है? राजनैतिक नाटक है। क्लियर हो गया इतना। इसके अलावा भारत दुर्दशा हो गया, भारत दुर्दशा राजनीतिक नाटक हो गया। इसके अलावा और नाटक हैं इनके, जैसे एक बहुत फेमस है अंधेर नगरी, अंधेर नगरी, अंधेर नगरी। इसके अलावा विद्यासागर, ठीक है, विद्यासागर, ठीक, विद्यासागर, ये भी इनका क्या है, आ, लिखा हुआ एक नाटक है विद्यासागर। इनकी और भी रचना की बात करेंगे, और कौन-कौन सी रचना है इनकी, इनकी कुछ रचना देख लेते हैं, ठीक। तो इनकी कुछ रचना है आ, इसमें जैसे प्रेम सरोवर, कौन सी है? प्रेम सरोवर, ठीक, प्रेम सरोवर, प्रेम मणिका, ठीक है, कौन सी है? प्रेम मणिका। प्रेम मणिका के अलावा प्रेम फुलवारी, प्रेम फुलवारी, ठीक है, प्रेम फुलवारी। इसके अलावा है आपकी विनय, ठीक है। एक है दशरथ विलाप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सी है? दशरथ विलाप। दशरथ विलाप से भी कई बार पूछा गया है कि ये किसकी रचना है, तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, दशरथ विलाप, ठीक, दशरथ विलाप है। एक है फूलों का गुच्छा, फूलों का गुच्छा, फूलों का गुच्छा, ये भी इनकी क्या है, रचना है, फूलों का गुच्छा, ठीक है, फूलों का गुच्छा, ये भी क्या है, इनकी एक फेमस रचना है। क्लियर हो रही बात, फूलों का गुच्छा, ठीक। चलो यहाँ तक क्लियर हो गया। चलो भाई अब और क्या देखते हैं, एक राइटर आएंगे और अगले, जिनका नाम क्या है, प्रताप नारायण, ठीक है। प्रताप नारायण की जो रचना है, एक रचना है इनकी मन की लहर, मन की लहर, मन की लहर इनकी रचना है। प्रेम पुष्पावली, ये नोट कर लेना, प्रेम पुष्पावली, प्रेम पुष्पावली, प्रेम पुष्पावली इनकी बहुत ज़्यादा पूछी जाने वाली क्या है, रचना है, प्रेम पुष्पावली। एक है दंगल खंड, ठीक है, कौन सी है, दंगल खंड, ठीक है, दंगल खंड, क्लियर है, दंगल खंड। एक है श्रृंगार विरास, श्रृंगार विरास, इनकी रचना कौन सी है, श्रृंगार विरास, क्लियर। और एक लौकिक सतम है, लिख सकते हैं उसको, इतनी ज़्यादा पूछी नहीं जाती। जगमोहन सिंह, जगमोहन सिंह की एक बहुत फेमस रचना है जिसका नाम है श्यामलता, श्यामलता, जगमोहन सिंह की रचना है जिसका नाम क्या है, श्यामलता। एक है श्याम सरोजनी, एक रचना है इनकी श्याम सरोजनी। देखो सरोजनी से कई बार ये पूछा जाता है कि सरोजनी लिखा कैसे जाता है, सरोजनी, ठीक है, श्याम सरोजनी। एक है इनकी रचना देवयानी, कौन सी रचना है, देवयानी। और एक है इनकी रचना मेघदूत, ठीक है, एक रचना कौन सी है इनकी? मेघदूत। क्लियर। नेक्स्ट बात करते हैं श्रीधर पाठक के बारे में। इनकी रचना है एक मनोविनोद, मनोविनोद, इनकी रचना का नाम क्या है? मनोविनोद। एक है एकांतवासी योगी, एकांतवासी, एकांत, ये बताना ये वाली पेन जिससे मैं लिख रहा हूँ ये बढ़िया है ना, एकांतवासी योगी, क्योंकि यार दूसरी वाली पेन से इतना अच्छा राइटिंग आ नहीं रहा था, इससे सही आ रहा है, साफ साफ लग रहा है। एकांतवासी योगी, जगत सच्चाई सार, जगत सच्चाई सार, ठीक है, जगत सच्चाई सार। एक है कश्मीर सुषमा, इनकी रचना ये काफ़ी आई है, कश्मीर सुषमा, ठीक है। अब तो तुम्हें ऐसा लग रहा होगा यार ये इतनी सारी रचना क्या पढ़नी, पेपर में जब आएगी ना कि चलो ये बताओ सांध्य अटन किसकी रचना है, सांध्य अटन, तो फिर तुम सर पटक पटक के रोके कि काश हम इसकी बात मान लेते, सर की बात मान लेते, तो आज की डेट में ये क्वेश्चन हो जाते, ठीक है। तो ऐसा मत करना, रोने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा क्वेश्चन मैं सही कराऊंगा, बस जैसे मैं कह रहा हूँ मेरी बात मान लो। क्लियर है। अंबिका दत्त व्यास, अंबिका दत्त व्यास की एक बहुत फेमस रचना है जिसका नाम क्या है? हो हो होरी, हो हो होरी, इनकी एक रचना क्या है? हो हो होरी। एक है भारत धर्म, ठीक है, एक कौन सी है? भारत धर्म, क्लियर है। एक है पावस पचास, पावस पचास, पावस पचास, ठीक है। एक है सुकवि सतसई, सुकवि, सुकवि सतसई, ये भी इनकी क्या है रचना है, सुकवि सतसई, ठीक है। क्या है? सुकवि सतसई, ये इसकी रचना है। राधा कृष्ण दास, किसको पढ़ रहे हैं अब? राधा कृष्ण दास। राधा कृष्ण दास का है भारत बारह मासा, भारत बारह मासा, रचना का नाम क्या है? भारत बारह मासा। एक है देश दशा, ठीक है, क्या है? देश दशा, एक रचना ये है देश दशा। अगला ये देखो मैंने पूरा बता दिया तुम्हें कि कौन कौन है, आ, ये समझा दिया मैंने कि भारतेंदु युग कब से शुरू हुआ है, 1850 से लेकर 1900 तक का समय माना जाता है भारतेंदु युग। सबसे पहले गद्य का प्रयोग और काशी में इनका जन्म हुआ। गोपाल चंद्र गिरधर दास इनके पिता हैं। खड़ी बोली का प्रयोग करने वाले सबसे पहले राइटर हैं। खड़ी बोली का जनक किसको कहा जाता है? अमीर खुसरो को कहा जाता है। भारत दुर्दशा राजनैतिक इनका नाटक है। अंधेर नगरी और विद्यासागर ये भी इनके नाटक हैं।
प्रेम सरोवर, प्रेम मणिका, प्रेम फुलवारी, विनय, दशरथ विलाप, फूलों का गुच्छा, ये इनके फेमस फेमस नाटक हैं। प्रताप नारायण, जगमोहन, श्रीधर पाठक। कई बार इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकता है, जैसे वो पूछ ले कि अयोध्या सिंह हरिऔध, प्रताप नारायण, जगमोहन सिंह, श्रीधर पाठक, इनमें से कौन सा राइटर जो है द्विवेदी युग का है, कौन सा राइटर जो है किसका है। आ, पूछ सकता है कि कौन सा राइटर जो है द्विवेदी युग का नहीं है, कौन सा राइटर जो है भारतेंदु युग का है। तो जैसे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जो हैं वो क्या हैं, वो द्विवेदी युग के। बाकी जो तीन हैं प्रताप नारायण, जगमोहन, श्रीधर पाठक, ये किसके हो गए, द्विवेदी युग के। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, नया टॉपिक है, देखो नए टॉपिक का नाम क्या है, नए टॉपिक का नाम है द्विवेदी युग। क्या नाम है इसका, टॉपिक का नाम है द्विवेदी युग। क्लियर है, टॉपिक का नाम हो गया द्विवेदी युग। द्विवेदी युग का नाम जो पड़ा है वो किसके नाम से पड़ा है, महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से। किसके, महावीर प्रसाद द्विवेदी। ठीक, अगर इनके जन्म से पूछे, देखो मैं उनके जन्म बता रहा हूँ जिनके जन्म यूपी में हुए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, यूपी वालों के लिए तो खासकर। जन्म हुआ था इनका बरेली में। कहाँ से हुआ था इनका जन्म, इनका जन्म हुआ था बरेली में। ठीक, अब ये भी पूछा जाता है कि इनकी एक बहुत फेमस पत्रिका है जिसका नाम था सरस्वती पत्रिका। ठीक है, क्या नाम था, सरस्वती, सरस्वती पत्रिका। ठीक है, सरस्वती पत्रिका का, सरस्वती पत्रिका का संपादन इन्होंने कब किया था? तो सरस्वती पत्रिका का कई बार पूछा जाए, इन्होंने संपादन जो किया था वो किया था 1903 में। कब किया था? 1903 में। और वो अगर ये पूछे कहाँ से किया था तो इलाहाबाद से किया था। ठीक है, इलाहाबाद से। अगला क्वेश्चन ये आ सकता है कि इनकी जो फेमस फेमस सी दो चार रचनाएं हैं, इनकी रचना कौन-कौन सी है, तो इनकी फेमस सी रचना बताओ ज़रा एक दो। तो इनकी फेमस सी रचना है जैसे अ, अनामदास का पौधा, अनाम, अनामदास का, अनामदास का पौधा, इनकी जो है ये क्या है, फेमस रचना है। ठीक है, इसमें ये और बता देना कि पेन यही वाला यूज़ करूँ अगले लेक्चर से या कुछ चेंज करूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे पता होना चाहिए कि तुम्हें सही लग रहा है या नहीं। अनामदास का पौधा, ठीक। इसके अलावा कवियों की उर्मिला, कवियों की, कवियों की उर्मिला, कवियों की उर्मिला जो है, कवियों की उर्मिला एक ये वाला है, आ, इनका, इनकी रचना है। एक आलोक पर्व है, कौन सी है? आलोक पर्व। रचना का नाम क्या है? आलोक पर्व है। ठीक, आलोक पर्व हो गई। इसके अलावा एक रचना और है जिसका नाम क्या है? काव्य मंजूषा। काव्य मंजूषा भी इनकी रचना है। ठीक है, काव्य मंजूषा भी इन्हीं की रचना है। इसके अलावा काव्य मंजूषा के अलावा एक है अवल विलाप, अवल विला। इनमें मुझे जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट लग रही है वो ये वाली लग रही है, अनाम दास का पौधा। ठीक, कौन सी लग रही है? अनाम दास का पौधा इसमें सबसे ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट लग रही है। क्लियर है? नया राइटर जो है वो कौन से हैं? श्रीधर पाठक। श्रीधर पाठक के बारे में देखा जाए तो इनकी जो रचना है कौन सी है श्रीधर पाठक की? देखो श्रीधर पाठक दो युगों में आ रहे हैं, कंफ्यूज मत होना। श्रीधर पाठक द्विवेदी युग में भी है, श्रीधर पाठक कौन से युग में है? आपके भारतेंदु युग में भी है। अब ये मत कहना कि अगर ये आ गए तो कौन से में लगाएं, ऐसा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन देता नहीं है। कई बार ऐसे दे सकता है कि कौन सा राइटर द्विवेदी युग और किसका है, द्विवेदी युग के साथ साथ वो भारतेंदु युग का भी है। ठीक, तो इनकी एक दो रचना अलग, जैसे अभी मैंने बताई थी सुषमा, कश्मीर सुषमा, वो बता दी थी। इन्होंने जो द्विवेदी युग में लिखी है वो लिखी है भारत गीत। कौन सी लिखी है? भारत गीत। भारत गीत जो है वो लिखी है द्विवेदी युग में। वनाष्टक लिखी है एक द्विवेदी युग में, कौन सी? वनाष्टक। वनाष्टक भी इन्होंने द्विवेदी युग में लिखी थी। वनाष्टक के अलावा लिखी थी इन्होंने देहरादून। कौन सी लिखी थी? देहरादून। देहरादून भी इन्होंने किसमें लिखी थी? आ, जो है ये लिखी थी द्विवेदी युग में। बाकी जो आ, एक लिखी थी बाद में प्रकाशित हुई थी उसका नाम था बाल विधवा। बाल विधवा से भी आया है एक बार क्वेश्चन, बाल विधवा किसकी रचना है, तो ये वाली भी थोड़ा ध्यान रखना, बाल विधवा। ठीक है, कौन सी है? बाल विधवा। नींद तो नहीं आ रही? देखो मुझे नहीं आ रही तो यार तुम्हें भी नहीं आनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त की अगर बात करेंगे तो इनकी बड़ी फेमस फेमस रचना है। सबसे पहली बात तो ये है कि इन्होंने एक रचना रची थी जिसका नाम था भारत भारती। ठीक है, इनकी सबसे फेमस रचना कौन सी है? भारत भारती। और इस रचना की वजह से गांधी जी ने, ठीक है, जो ये बात कह रहा हूँ नोट कर लेना, गांधी जी ने गांधी जी ने इन्हें जो है क्या कहा था? गांधी जी ने इन्हें राष्ट्र कवि कहा था। गांधी जी ने इन्हें क्या कहा था? राष्ट्र कवि। देखो मैं पूरी बात बताता हूँ, मैं आधी बात नहीं बताता जब भी बताता हूँ। भारत भारती इनकी रचना है। गांधी, अब कई बार पूछा जाता है राष्ट्रपति किसको कहा जाएगा? मैथिली शरण गुप्त को। क्यों कहा जाएगा? गांधी जी ने जब इनकी रचना पढ़ी भारत भारती, तो उसके बाद इन्होंने कहा कि भाई साहब ये भारत लेवल के, भारत में इससे बड़ा कवि कोई है नहीं, इसलिए इनको राष्ट्र कवि कह दो। ठीक, इनकी और जो रचना है, और रचना कौन सी है, और रचना है इनकी रंग में भंग, ठीक है, रंग में भंग भी इनकी क्या है, एक बहुत फेमस रचना है। एक और बहुत ज़्यादा फेमस है पंचवटी, ये भी पचासों बार आ गई पंचवटी, और इसका तो कोई तोड़ ही नहीं है साकेत का, ठीक है, साकेत का तो पता ही नहीं कितनी बार आ गई साकेत। और एक है जयद्रथ वध, जयद्रथ, जयद्रथ वध, ये भी इनकी एक फेमस रचना है। एक है इनकी यशोधरा, यशोधरा, ठीक है, इनकी रचना कौन सी है, यशोधरा। हाँ, कई बार ये पूछे कि मैथिली शरण गुप्त का जन्म कहाँ हुआ था, तब क्या बताओगे आप? इनका जो जन्म हुआ था ये लिख लो लो जी, इनका जन्म हुआ था झांसी में, ठीक है, कहाँ हुआ था इनका जन्म? झांसी में हुआ था। माखनलाल चतुर्वेदी, माखनलाल चतुर्वेदी की जो रचना है, एक तो है हिम तरंगिणी, कौन सी है? हिम, हिम तरंगिणी, कौन सी है इनकी रचना? हिम तरंगिणी। इसके अलावा है हिम किरीटनी, ये भी ध्यान रखना, हिम किरीटनी, हिम किरीटनी। और एक है युग चरण, युग चरण। एक है समर्पण, ठीक है, कौन सी है? समर्पण। ये इनकी क्या है, फेमस फेमस रचना है, ठीक। अब इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, और अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के बारे में करते हैं। अयोध्या सिंह उपाध्याय, ठीक है, अयोध्या सिंह उपाध्याय, और बाद में इनको जो उपाधि मिली हुई है वो है हरिऔध, ठीक है, और अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। वैसे हरिऔध से समझ जाओगे इनका नाम, क्लियर है बात। इसके बाद ये आता है इनकी जो है एक बहुत फेमस रचना है जिसका नाम है प्रिय प्रवास, प्रिय प्रवास। और प्रिय प्रवास से पता है क्या क्वेश्चन आएगा? खड़ी बोली का सबसे बड़ा महाकाव्य, ठीक है, ये नोट कर लेना, खड़ी बोली का, खड़ी बोली का, खड़ी बोली का सबसे बड़ा, खड़ी बोली का सबसे बड़ा महाकाव्य, खड़ी बोली का सबसे बड़ा महाकाव्य का नाम क्या है? प्रिय प्रवास है, ठीक है। इसके अलावा एक है बहुत फेमस रचना है इनकी, आ, आ, क्या था यार उसका नाम, दिमाग से निकल गई, ठेठ हिंदी के ठाठ, ठेठ हिंदी के ठेठ हिंदी के ठाठ, ठेठ हिंदी के ठाठ जो हैं ये भी इनकी रचना है। एक है वैदेही वनवास, वैदेही वनवास, वैदेही पता है किसको कहा जाता है? वैदेही सीता को कहा जाता है। तो सीता को जो वनवास हुआ था उसके ऊपर लिखी हुई है वैदेही वनवास, ठीक है। वैदेही वनवास, रस कलश, रस कलश जो तुम्हें पढ़ने में आ रहा है वो क्या आ रहा है? रस, ठीक है। तो ये है रस कलश और एक है बोलचाल, ठीक है, बोलचाल, ठीक, बोलचाल। अगले राइटर कौन से हैं? कृष्णकांत मालवीय। कृष्णकांत मालवीय की बात करेंगे तो <clears throat> कृष्णकांत मालवीय ने एक अपनी वो करी थी, आ, क्या कहते हैं, मर्यादा नाम से आ, एक पत्रिका चलाई थी। कौन सी थी, किस नाम से थी? मर्यादा नाम से थी। तो इस मर्यादा पत्रिका में क्या हुआ था, ये मर्यादा पत्रिका पहली बात तो ये कहाँ से प्रकाशित हुई? इलाहाबाद से। इसका क्या होता था? प्रकाशन होता था। और इसमें बड़ी बात यह है कि मुंशी प्रेमचंद जो थे, मुंशी जो प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद थे, उनकी आरंभिक, उनकी आरंभिक जो कहानियाँ हैं, उनकी आरंभिक कहानी, ठीक है, उनकी आरंभिक कहानी इसमें मर्यादा में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। किसमें हुई थी? मर्यादा में प्रकाशित हुई थी। ये बात इम्पोर्टेंट है, ठीक है। मर्यादा में क्या हुई थी? प्रकाशित हुई थी। इससे एक बात और है, आ, प्रेमचंद का नाम क्या था? धनपत राय, ये भी ध्यान रखना, ठीक। और इसके अलावा इसका मर्यादा का जो अंतिम अंक था प्रवासी था, और वो आ, एक व्यक्ति थे बनारसी दास चतुर्वेदी, बनारसी दास चतुर्वेदी ने जो है इसका अंतिम अंक निकाला था। तो मर्यादा ध्यान रखना है बस, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मर्यादा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। नया युग आता है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है छायावादी युग। क्या नाम है? छायावादी युग। थोड़ी लंबी हो जाएगी क्लास, पर कोई बात नहीं है, अरे सारा हो जाएगा यार आज आज में ही, इससे फिर अगली चीज़ों को पढ़े पढ़ते चले जाएंगे। छायावादी युग, छायावादी युग कब से कब तक है? 1920 से 1936 तक। इसे कई नामों से जाना जाएगा, जैसे इसे क्या कहा जाएगा, एक क्वेश्चन ये बनेगा कि इसे साहित्य का, इसे साहित्य का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। इसे साहित्य का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाएगा? स्वर्ण युग भी कहा जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ बहुत अच्छे अच्छे राइटर हुए इस टाइम पे। और छायावादी युग के चार स्तंभ पूछ लेता है कई बार कि क्वेश्चन सीधा सीधा देगा कि छायावादी युग के, छायावादी युग के चार स्तंभ कौन कौन से हैं। ठीक है, छायावादी युग के चार स्तंभ कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले स्तंभ कौन से हैं? इनके हैं जयशंकर प्रसाद। ठीक है, क्या नाम है? जयशंकर। तो जयशंकर प्रसाद से क्या बनेगा? इनकी जो, इनका जन्म भी कहाँ हुआ था? इनका जन्म भी कहाँ हुआ था? वाराणसी में हुआ था। इनका जन्म भी कहाँ हुआ था? वाराणसी में। और क्या क्वेश्चन आएगा? और क्वेश्चन ये आएगा कि इनकी रचना कौन कौन सी है। सबसे फेमस वाले लिखवा दो पहले तो। सबसे फेमस है इनकी उर्वशी, उर्वशी रौतेला नहीं है, उर्वशी है। आंसू एक और है इनकी, क्या है? आंसू। एक और है इनकी लहर, ठीक है, लहर। एक है झरना, ठीक है, कानन कुसुम, कानन कुसुम, ये भी इनकी क्या है? रचना है, कानन कुसुम। प्रेम पथिक, प्रेम पथिक, ये इनकी क्या है? फेमस फेमस सी रचना है। नाटक पूछ लेगा, हाँ यार इनके कुछ एक दो चार नाटक और लिख लेना। नाटक याद करो कौन से है नाटक इनके। एक नाटक तो है इनका चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त के बारे में भी लिखा है इन्होंने, और स्कंदगुप्त के बारे में भी लिखा है, एक नाटक है इनका स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त के अलावा इन्होंने एक नाटक और लिखा है ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी भी लिखा है, ये भी बहुत अच्छा नाटक है। और ध्रुव स्वामिनी के अलावा एक लिखा है अजात शत्रु, अजात शत्रु। और मेरे भाई बॉक्स बना लो और उस बॉक्स में इस नाटक को डाल लो, और नाटक का नाम क्या है? एक घूंट। एक घूंट किसका नाटक है? जयशंकर प्रसाद का। कहानी भी है इनकी, कुछ उपन्यास भी हैं, जैसे कंकाल तितली, ठीक है, कंकाल और तितली जो है इनके क्या हैं, ध्यान रखना कि कंकाल और तितली, कंकाल और तितली जो हैं वो इनके क्या हैं, उपन्यास है, ठीक, ये क्या है इनके उपन्यास है। और कहानी की बात आ सकती है, हाँ पूछ भी सकता है, पूछने को कुछ भी पूछ सक, पूछ सकता है कि कहानी कौन सी है इनकी। तो एक है इनकी सुनहरा सांप, सुनहरा सुनहरा सांप, ये इनकी एक कहानी है। एक है आंधी, आंधी, एक इंद्रजाल, इंद्रजाल, ये इनकी कहानी है। एक और है ग्राम्या, ग्राम्या भी इनकी काफ़ी फेमस है। आकाश है, ये एक रचना है इनकी आकाश। एक रचना है इनकी द्वीप, ठीक है, आकाश है, द्वीप है, ये है इनकी रचना, ठीक, आकाश है, द्वीप है। सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन पंत की बात करेंगे तो चिदम्बरा इनकी रचना है, चिदम्बरा रचना है इनकी एक वीणा, ठीक है। युगवाणी, ठीक, युगवाणी, पल्लव, ठीक है, सुमित्रा नंदन पंत की है पल्लव। गुंजन, कला और बूढ़ा चांद, एक है गुंजन और एक मोस्ट है कला और, कला और बूढ़ा चांद, ठीक है, कला और बूढ़ा चांद भी इनकी जो है फेमस रचना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला एक राइटर ये भी हैं, इनकी भी कई सारी रचना है, जैसे अनामिका, इनकी रचना कौन सी है? अनामिका है। अनामिका के अलावा कौन सी है? परिमल, ठीक है, कौन सी है? परिमल। फिर है तुलसीदास, फेमस है ये तुलसीदास, ये आई हुई है भाई साहब, मैंने खुद फेस किया है एक बार सीटेट का एग्ज़ाम में, उसमें आई थी ये तुलसीदास। सरोज, ठीक है, सरोज। इसके अलावा राम की शक्ति पूजा, राम की शक्ति पूजा, ठीक है, राम की शक्ति पूजा नरेंद्र मोदी मत कर देना, क्योंकि आजकल जो है सब कुछ क्या दिखाया जा रहा है, नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। राम को भी ऐसा दिखा दिया कि राम जैसे है ही नहीं थे, मोदी लेके आए हैं उसको, तो ज़्यादा चक्कर मत पड़ना। एक है कुकर मुत्ता, ठीक है, कौन सी है? कुकर मुत्ता, कुकर मुत्ता। प्रेम संगीत, कौन सी है? प्रेम संगीत। नए पत्ते, नए पत्ते। एक है गरम पकौड़ी, गरम पकौड़ी, ये इनकी क्या है, कुछ फेमस रचनाएं हैं। उपन्यास और हैं इनके एक दो उपन्यास, जैसे मुझे पता है ना तुम्हारे क्या, काले कारनामे, ठीक है, काले कारनामे किसकी रचना है? काले कारनामा उपन्यास किसका है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। एक है प्रभावती, प्रभावती, ठीक, निरुपमा, निरुपमा ये वो वाली निरुपमा नहीं है जो आजकल फेमस हो रही है, ये अलग है निरुपमा। एक है अलका, ठीक है, अलका। एक है अलका के अलावा एक है अप्सरा, अप्सरा। ये इनके क्या हैं, उपन्यास हैं। अब बात करते हैं महादेवी वर्मा के बारे में। महादेवी वर्मा का जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था? इनका जन्म भी हुआ था फर्रुखाबाद में। कहाँ पर हुआ था इनका जन्म? फर्रुखाबाद की धरती पर इनका जन्म हुआ था। ठीक, फर्रुखाबाद में इनका जन्म हुआ है। और भैया इनसे जो क्वेश्चन आएगा बहुत बहुत अलग टाइप का क्वेश्चन बन सकता है। जैसे इनकी कई सारी कविताएं रही हैं, देखो सुनो समझो बात को, इनकी कई सारी कविताएं रही हैं। जैसे एक कविता का नाम था निहार, और एक कविता का नाम था रश्मि, एक कविता का नाम था इनकी नीरजा, ठीक है, ये अलग-अलग कविता का संकलन है। और एक थी इनकी सांध्य गीत। तो इन्होंने इन सारी कविताओं को एक नाम से प्रकाशित किया था और उस पुस्तक का नाम क्या था? उस पुस्तक का नाम था यामा। कई बार तो ऐसे पूछ लेगा डायरेक्ट कि यामा किसकी रचना है, तो महादेवी वर्मा की। कई बार डिटेल में अगर बात करें कि यामा से क्या क्वेश्चन और बन सकता है, तो यामा से ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि निहार, रश्मि, नीरजा और सांध्य गीत ये यामा के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, क्लियर है। इसके अलावा इनके कुछ नाटक से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। इनके नाटक कौन से हैं? तो एक नाटक है इनका दीप शिखा, ठीक है, दीप शिखा। दीप शिखा के अलावा एक है अतीत के चलचित्र, अतीत के, अतीत के चलचित्र। प्रेम विवाह नहीं हो पाया था इनका, तो कहीं ना कहीं उसमें टीस दिखाई देती है इनकी बातों में। आ, मतलब पढ़ोगे तो ऐसा लगेगा, फील होगा कि हाँ कहीं ना कहीं अंदर से टूटी हुई हैं, ठीक। और इसके अलावा और भी हैं, एक गिल्लू, इनकी, इनका एक नाटक है गिल्लू, मैंने पढ़ा है गिल्लू, काफ़ी अच्छा है गिल्लू, ठीक है। ये इनके फेमस फेमस जो चीज़ें हैं वो मैंने बता दी, ठीक है। द्वंद्व गीत इनकी रचना है एक, जिसका नाम क्या है, द्वंद्व गीत। एक रचना तो है द्वंद्व गीत, एक रचना है इनकी हुंकार। एक रचना का नाम क्या है, हुंकार। ये है इनकी सबसे ज़्यादा फेमस कुरुक्षेत्र। इनकी एक लिखी हुई है इनके द्वारा भी उर्वशी, एक रचना इनकी भी है उर्वशी। एक है इनकी रचना दिल्ली धूप और धुआं, ठीक है। एक रचना कौन सी है इनकी, दिल्ली धूप और धुआं। देखो उस समय आज की कहानी के ऊपर, आज के माहौल के ऊपर लिख दी है सौ साल पहले। इतिहास के आंसू, एक ये भी काफ़ी पूछी गई है, इतिहास के आंसू, कि इतिहास के आंसू किसकी रचना है। चलो मैं बता रहा हूँ कि ये आंसू कौन सा वाला सही है, अब आपको ऑप्शन में बताना है। ए बी सी डी, देखते हैं कौन बताता है। अगले राइटर है हरिवंश राय बच्चन, अमिताभ बच्चन के पिताजी है हरिवंश राय बच्चन। तो एक तो है इनकी मधुशाला, मधुशाला अभी जो पुलिस का पेपर हुआ था उसमें आई भी थी एक मधुशाला, मधुबाला आई थी ना। और एक है मधु कलश, क्या नाम है, मधु कलश। तीन रचनाएं हैं इनकी, बहुत सारी हैं खैर। और निशा निमंत्रण, निशा निमंत्रण एक ये भी है। एक इनकी एकांत संगीत भी है, एकांत संगीत, ठीक है। एक आरती और अंगारे, आरती और अंगारे, ये भी काफ़ी फेमस है। एक है सूत की माला, सूत की माला। और भाई साहब ये तो सबको पता ही है, दो चट्टाने, दो चट्टाने, ठीक। और इनकी सबसे ज़्यादा फेमस है मधुशाला। सुभद्रा कुमारी चौहान की अगर इनका जन्म इलाहाबाद में हुआ था, ये ध्यान रखना। सुभद्रा कुमारी चौहान की अगर बात करें तो इनकी सबसे जो फेमस है झांसी की रानी है। झांसी की रानी, झांसी की रानी याद होगा तुम्हें, बुंदेलो हर बोलो के मुख से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। ठीक है, ये है झांसी की रानी। इसके अलावा वीरों का कैसा हो वसंत, एक ये भी है, वीरों का कैसा हो, वीरों का कैसा हो वसंत, ये थी एक। ठीक है, एक है मुकुल, एक इनकी रचना का नाम क्या है, मुकुल। एक है इनकी रचना का नाम त्रिधरा, त्रिधरा। खिलौने वाला, ये भी आई हुई है, खिलौने वाला, और 10-15 बार ये भी आ गई होगी। यह है कदम्ब का, यह कदम्ब का पेड़, यह कदम का पेड़। अगले हैं साहब माखनलाल चतुर्वेदी। ठीक है, माखनलाल चतुर्वेदी को एक नाम दिया जाता है, इनको ये कहा जाता है कि ये हिंदी साहित्य जो है, इस हिंदी साहित्य की क्या है, आत्मा है। इनको क्या कहा जाता है, हिंदी साहित्य की आत्मा कहा जाता है। इनकी जो रचनाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं सबसे फेमस, पुष्प की अभिलाषा, इनकी रचना का नाम क्या है, इनकी रचना है पुष्प की अभिलाषा। हिम तरंगिणी, हिम तरंगिणी इनकी रचना है। हिम करिटनी, हिम करिटनी इनकी रचना है। कैदी, एक रचना कौन सी है इनकी, कैदी और कोकिला, कैदी और कोकिला।
ये रचनाएं हैं। ठीक, ये इनकी क्या है, कुछ फेमस फेमस सी रचनाएं हैं। चलो जी और पढ़ते हैं। और राजकुमार वर्मा को तो पढ़ा ही नहीं अभी, राजकुमार वर्मा, भगवती चरण वर्मा, ये तो रह गए हैं क्या आगे? हाँ ये रहा। राजकुमार वर्मा के बारे में लिखेंगे तो इनकी एक रचना है जिसका नाम क्या है, अंजलि। ठीक है, इनकी रचना का नाम क्या है, अंजलि। हिमहास एक रचना है इनकी, हिमहास। ठीक, एक है एकलव्य, एकलव्य, एकलव्य। चित्तौड़ की चिता एक रचना है इनकी, चित्तौड़ की चिता, चित्तौड़ की चिता। एक है चित्ररेखा, चित्ररेखा, ये इनकी रचना है। ठीक, और है भगवती चरण वर्मा की पतन, टेढ़े मेढ़े रास्ते, टेढ़े मेढ़े रास्ते, भूले बिसरे चित्र, भूले बिसरे चित्र। ठीक है, सीधी और सच्ची बात, सीधी सच्ची बात। एक ये है, एक है प्रश्न और मरीचिका।